प्रथम श्रेणी मूल्य विभेदन में, First Degree Price Discrimination में भिन्न भिन्न इकाइयाँ जो हैं, डिफरेंट यूनिट्स जो हैं, भिन्न भिन्न मूल्यों पर बेची जाती हैं और जैसे जैसे व्यक्ति बदलता है वैसे वैसे प्राइस भी बदल सकता है। इसको हम ग्राफ के द्वारा समझ सकते हैं। मान लीजिए कि हमारा डिमांड कर्व मार्केट में जो है, जो कि मोनोपोलिस्ट को दिख रहा भी है, एक डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व है, ऐसा कुछ दिख रहा होता है, है ना। यहाँ पे सहूलियत होगी समझने के लिए कि हम, हम आप याद करेंगे कि पहले जब हम डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व की बात किए थे तो हमने इसको कैसे निकाला था, कैसे डिराइव किया था। हमने बात किया था कि डाउनवर्ड स्लोपिंग है बट लोगों का रिजर्वेशन प्राइस जो है डिफरेंट होता है और वो ऐसे ऐसे वैरी कर रहा होता है, ऐसे वैरी कर रहा होता है। और इसी को इन जनरल हमने कहा था कि जब ये स्टेप्स छोटे हो जाते हैं तो इसको हम लोग एक लाइन से अप्रॉक्सीमेट कर सकते हैं। ऐसी हमने कुछ बातें की थी। तो यहाँ पे हम बैक टू बेसिक पे चले जा रहे हैं। मान लीजिए एक मोनोपोलिस्ट है, यहाँ पे अगर हम कहें, मान लें कि उसका कॉस्ट हमेशा ही जीरो रहता है। कॉस्ट अगर जीरो रहता है तो सीमांत लागत भी जीरो होगा, तो इसका मतलब कॉस्ट कर्व जो है हमारा ऐसा आ जाएगा, है ना। अब इस डिमांड कर्व से हमें मार्जिनल रेवेन्यू कर्व भी मिल जाएगा। ऐसा हमने देखा है कि अगर हमारा ये एक डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व जो है P is equal to A minus B Q आता है, अगर ये डिमांड है, यहाँ पे P है, यहाँ पे Q है, तो हमारा मार्जिनल रेवेन्यू कर्व जो है वो होता है A minus two B Q. तो इसी से ही कुछ नीचे ऐसा आएगा, ऐसा आएगा, है ना, कुछ ऐसा ऐसा आ जाएगा, ठीक है। उससे हमारा मतलब नहीं है कि कुछ, है ना, हम समझने के लिए सिर्फ ये कर रहे हैं। तो यहाँ पे First Degree Price Discrimination में जो मोनोपोलिस्ट होगा वो ये वाला जो व्यक्ति है, पहला वाला व्यक्ति है, उसको कहेगा कि आप इतना प्राइस दे दीजिए। तो जब जो भी उसका विलिंगनेस टू पे है पहले यूनिट के लिए, मैक्सिमम पॉसिबल प्राइस है वो व्यक्ति पे करेगा, तो उस व्यक्ति का कंज्यूमर सरप्लस इसमें जो होगा, उपभोक्ता अधिशेष होगा, वो जीरो होगा। जो भी उसको फायदा होने वाला है खरीदने से, सारा का सारा फायदा एकाधिकारी मोनोपोलिस्ट ले जाएगा। दूसरा यूनिट जो है वो इस प्राइस पे मोनोपोलिस्ट बेच देगा।
कहिए P1, P2, तीसरा यूनिट P3 पे बेचेगा, चौथा यूनिट P4 पे बेचेगा, पांचवा यूनिट P5 पे बेचेगा। तो ऐसा है। और लास्ट वाला यूनिट यहाँ पे P6 पे ऑलमोस्ट फ्री ही बेच डालेगा। हो रहा है कि आपका कंज्यूमर सरप्लस, उपभोक्ता अधिशेष, ये जीरो हो जाएगा। कोई उपभोक्ता कोई सामान क्यों खरीदता है? क्योंकि वो उस, उसको उसमें खरीदने में फायदा होता है। रिजर्वेशन प्राइस क्या होता है आपको एक बार याद दिला दें। रिजर्वेशन प्राइस वो प्राइस होता है कि जिससे ज़्यादा अगर प्राइस हो जाए तो उपभोक्ता वो सामान नहीं खरीदेगा। मैक्सिमम विलिंगनेस टू पे जो होता है, ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम विलिंगनेस टू पे, ज़्यादा से ज़्यादा वो कितना पैसा दे सकता है। और यहाँ हो रहा है First Degree Price Discrimination में, मैं आपको बता दूं ये एक थ्योरेटिकल सैद्धांतिक कॉन्सेप्ट है, रियलिटी में मिलना बड़ा मुश्किल होता है। मैं एक एग्जांपल दूंगा जहां पे आपको लगेगा कि हाँ ऐसा हो सकता है, क्या प्रॉब्लम है उसके बारे में भी बात करूंगा। बट थ्योरेटिकल, थ्योरेटिकली कंज्यूमर जितना ज़्यादा से ज़्यादा देने को तैयार है उतना ज़्यादा से ज़्यादा पैसा एक अधिकारी उनसे ले लेता है, जिसकी वजह से उपभोक्ता के पास कुछ अधिशेष नहीं बचता है। सारा का सारा पैसा जो है सो सारा का सारा बेनिफिट जो है वो एक अधिकारी के पास जमा होता है। इसमें एक अच्छी बात यह है, अगर ऐसा ग्राफ ले लें, यहाँ पे ऐसा ग्राफ ले लें जिसमें वैसा मोनोपोलिस्ट हो कि वो बस एक ही प्राइस ले पा रहा हो, तो यहाँ पे हमने देखा था कि ये क्यू स्टार गुड खरीदे और बेचे जाते हैं, पी स्टार प्राइस पे बेचे जाते हैं। अब यहाँ पे क्या होगा कि सारे, क्योंकि ये हमारा मार्जिनल कॉस्ट है, ये हमारा मार्जिनल रेवेन्यू है, यहाँ पे क्या होगा कि क्यू परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट जितने यूनिट खरीदे और बेचे जाएंगे। क्यों? क्योंकि यहां पर भी जो है ना सेलर को बेचने में फायदा है, कॉस्ट कम लग रहा है सेलर को, पैसे ज्यादा मिल रहे हैं, तो सारे के सारे यूनिट बेचेगा। ये वाला यूनिट मैक्सिमम प्राइस में, उसके बाद वाला यूनिट उससे कम प्राइस में, इस तरह से प्राइस बदलता जाएगा और भिन्न-भिन्न इकाई भिन्न-भिन्न लोगों को भिन्न-भिन्न प्राइस पे मिलता जाएगा। मोनोपोलिस्ट में हम देख सकते हैं कि कंज्यूमर सरप्लस इतना तो होता है, क्योंकि कंज्यूमर को ये पी स्टार पे करना होता है, पहले यूनिट के लिए कंज्यूमर और ज़्यादा पे करने को तैयार है, तो ये एरिया ए जो है कंज्यूमर सरप्लस होता है। उसी तरह हम ये देख सकते हैं कि ये ग्रीन वाला जो है ये ग्रीन वाला, इसको मान लीजिए बी कह दें, ये प्रोड्यूसर सरप्लस होता है। और इसको अगर हम लाल से कर दें, ये वाला जो है, ये सी जो है डेडवेट लॉस होता है, हमने बात किया। First degree price discrimination में कंज्यूमर सरप्लस ए जो है सो ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि हर व्यक्ति को डिफरेंट डिफरेंट प्राइस पे बेचा जा रहा है, जितना पे करने को तैयार है उनसे ले लिया जा रहा है, तो कोई भी चीज कंज्यूमर के पास बचेगा नहीं, उपभोक्ता के पास बचेगा नहीं, सारा जो है प्रोड्यूसर ले लेगा। तो यहाँ पे कोई डेडवेट लॉस भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे भी बेचा खरीदा जा रहा है, है ना। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि कंज्यूमर सरप्लस ज़ीरो हो जाएगा। प्रोड्यूसर सरप्लस जो उत्पादक का अधिशेष है वो A plus B plus C के बराबर हो जाएगा। क्यों? ए तो कैप्चर करेगा ही, बी भी कैप्चर, बी तो पहले ही मिल रहा था, और सी भी चूंकि ट्रांजैक्शन वहां पे हो रहा है वो मिल जाएगा। ए कैसे कैप्चर कर लेगा? ए ज्यादा प्राइस पे यहाँ पे बेच करके कैप्चर करेगा। तो टोटल सरप्लस देखें तो A plus B plus C होगा, और इतना ही टोटल सरप्लस, कुल अधिशेष जो है, इतना ही आपको परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट जितना होगा। सो अगर आप समाज में आप किसी को ज़्यादा तवज्जो ना दें कि कंज्यूमर ज़्यादा वैल्यूएबल है या प्रोड्यूसर ज़्यादा वैल्यूएबल है, आप सिर्फ कुल अधिशेष की चिंता करें, तो First Degree Price Discrimination में आपको टोटल सरप्लस मैक्सिमाइज हो जाएगा परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट की तरह, जो कि एक बड़ी ही अच्छी बात है। यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट मैं आपको बताना चाहूंगा, उसको कहते हैं परेटो ऑप्टिमैलिटी, है ना। तो परेटो ऑप्टिमैलिटी, जिसको हिंदी में हम परेटो इष्टमता कह सकते हैं, ये अर्थव्यवस्था की एक अवस्था है, एक स्टेट है, है ना। अर्थव्यवस्था की एक अवस्था है जिसमें हम किसी भी व्यक्ति विशेष या इकाई विशेष को हम फायदा नहीं पहुंचा सकते हैं जब तक हम किसी और का नुकसान न करें। तो इसको क्यों ऑप्टिमल कहते हैं? ऐसा सिचुएशन नहीं है कि दो इकाइयां हैं और दोनों को फायदा पहुंचा दिया जाए और किसी का नुकसान न हो, है ना। तो, तो उसको हम परेटो ऑप्टिमैलिटी नहीं कहते हैं। कि एग्जाम्पल ले लेते हैं कि सौ रुपए हैं, दो लोगों में बांटे गए हैं, एक को पचास दिया गया है, एक को उनचास दिया गया है। इसमें दोनों व्यक्ति को फायदा पहुंचाया जा सकता है। पचास वाले को पचास दशमलव पांच कर दिया जाए, उनचास वाले को उनचास दशमलव पांच कर दिया जाए। इसमें दोनों को फायदा पहुंचा दिया गया बगैर किसी को नुकसान पहुंचाए हुए। तो ये जो है परेटो ऑप्टिमल नहीं है।
अब ऐसी व्यवस्था अगर 100 है और किसी को 50 मिला हुआ है, दूसरे को 50 मिला हुआ है, या ऐसी व्यवस्था है जिसमें हम 40, 30, 30 मिला हुआ है, ये परेटो ऑप्टिमल है, ये परेटो इष्टतमता का उदाहरण है, क्योंकि अगर इस व्यक्ति को हम 50 से 51 करना चाहते हैं तो इसको 50 से हमको 49 करना पड़ेगा, इसको फायदा पहुंचाने के लिए इसको नुकसान करवाना पड़ेगा। तो इस ऐसी अवस्था, अर्थव्यवस्था की ऐसी अवस्था जिसमें कोई आर्थिक बदलाव एक व्यक्ति को फायदा और दूसरे को नुकसान पहुंचाए बिना नहीं हो सकता है, उसको हम परेटो ऑप्टिमल या परेटो इष्टतमता का एग्जाम्पल मानते हैं। अब हम यहाँ पे मोनोपोली में Price Discrimination में इसकी बात क्यों कर रहे हैं कि ये जो एग्जाम्पल है जहां पे आपका A B C total surplus है, पूरा का पूरा सरप्लस जो है सो आपको उत्पादक को जा रहा है, एक अधिकारी को जा रहा है, तो ये भी परेटो ऑप्टिमल है, क्योंकि अगर हम कंज्यूमर को फायदा पहुंचाना चाहते हैं तो उसके लिए एक अधिकारी का नुकसान करना पड़ेगा, तभी हो सकता है। जैसा दूसरा एग्जाम्पल है जिसमें हम परफेक्ट कंपटीशन था, वो भी परेटो ऑप्टिमैलिटी का उदाहरण है, है ना। लेकिन मोनोपोली वाला जिसमें ये जो सी है, ये जो सी है डेडवेट लॉस होता है, ये परेटो ऑप्टिमल नहीं है, क्योंकि इस गुड का ट्रांजैक्शन करके दोनों का फायदा, उत्पादक एवं उपभोक्ता दोनों का फायदा पहुंचाया जा सकता है, है ना। तो एक तरह से हम कहें कि जो हमको ऑप्टिमैलिटी, बाय the way बहुत लोग को परेटो ऑप्टिमैलिटी का क्राइटेरिया अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि इसमें ये कहा जा रहा है कि 100 बांटना हो और एक को 100 दे दिया हो, दूसरे को 0 दे दिया हो, ये भी परेटो ऑप्टिमल है, क्योंकि इस व्यक्ति, इस व्यक्ति का को फायदा पहुंचाने के लिए दूसरे का नुकसान करना जरूरी है, है ना, ये भी परेटो ऑप्टिमल है। तो आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि परेटो ऑप्टिमलिटी एक नेसेसरी कंडीशन है, सफिशिएंट कंडीशन नहीं है। इससे हमारा क्या तात्पर्य है? नेसेसरी का मतलब है आवश्यक, सफिशिएंट का मतलब है पर्याप्त। तो परेटो ऑप्टिमलिटी है, नेसेसरी कंडीशन है, आवश्यक कंडीशन है, पर्याप्त नहीं है। 50-50 होता तो शायद आपको ज्यादा अच्छा लगता, दोनों को बराबर मिल रहा है। बट नेवरदलेस ऐसा सिचुएशन जिसमें हम कुछ चीज बर्बाद कर रहे हो वो कभी ऑप्टिमल नहीं हो सकता, इसलिए परेटो ऑप्टिमैलिटी एक आवश्यक कंडीशन है। तो हम देख रहे हैं कि perfect, perfectly competitive market and first degree price discrimination दोनों में हमें ये परेटो ऑप्टिमैलिटी मिलता है, जो कि मोनोपोली में हमें नहीं मिलता है। नाउ अब इसको समझें कि इस First Degree Price Discrimination है, बड़ा डिफिकल्ट है रियल लाइफ में। Price Discrimination of first degree, फिर से वही ग्राफ मैं ले लेता हूं। सो क्यू स्टार जो है सो मोनोपोली वाले सिचुएशन में होगा, Q C perfectly competitive market में होगा और First Degree Price Discrimination में होगा। अगर आप यहाँ पे कह रहे हैं कि ये वाला जो आदमी है उसको इस प्राइस पे ज़्यादा प्राइस पे ले लिए, नेक्स्ट आदमी को कम प्राइस पे ले लिए, कोई आदमी आपके पास आके बताने वाला नहीं है कि मेरा मैक्सिमम विलिंगनेस टू पे कितना है, ज़्यादा से ज़्यादा मैं कितने पैसे दे सकता हूँ। तो ये बड़ा ही मुश्किल भरा, सैद्धांतिक तौर पे ये संभव है कि हमने ऐसी बात कर ली, बट रियल लाइफ में आपको पता ही नहीं होगा अगर आप उत्पादक हैं तो कौन उपभोक्ता कितने पैसे देने को तैयार हैं। मार्केट सर्वे के द्वारा आपको एक रफ आइडिया हो जाएगा, बेसिक आपको समझ हो जाएगी किस तरह के लोग हैं, कैसे कितने पैसे देने को तैयार हैं। लेकिन स्पेसिफिक एक कंज्यूमर जो है, एक उपभोक्ता जो है, आपको कितने पैसे दे सकता है इस इकाई के लिए, ये आपको पता नहीं होगा। और ये सबसे बड़ा कारण है कि First Degree Price Discrimination करना बड़ा मुश्किल है। दूसरा बड़ा कारण है अंतरपन्नता, हम उसको भूले नहीं, शुरू में ही उसकी बात की थी, आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी, जिसको ये प्राइस डिस्क्रिमिनेटर मोनोपोलिस्ट कम दाम पे बेच रहा है वो, और जिसको ज़्यादा दाम पे बेचना चाहता है, ये कम दाम पे खरीदने वाला व्यक्ति ज़्यादा दाम पे जिसको खरीदना है उसको ये मोनोपोली की, की जगह ये खुद भी बेच सकता है। मान लीजिए किसी को मोनोपोलिस्ट कह रहा है बारह रुपये पर यूनिट, किसी को कह रहा है दस रुपये पर यूनिट, तो दस रुपये पर यूनिट वाला आदमी तो बारह रुपये पर यूनिट वाले आदमी को बोल सकता है कि आप ग्यारह में खरीद लो। तो अंतरपन्नता यहाँ पे भी रोल प्ले करेगा और इसलिए रियल लाइफ में प्राइस डिस्क्रिमिनेशन का मिलना बड़ा ही मुश्किल है, क्योंकि आर्बिट्राजिंग की अपॉर्चुनिटी है और उससे भी बड़ा इम्पॉर्टेंट बात है कि आ, लोगों के बारे में आपको इतना डिटेल पता नहीं होता है कि कौन कितना पैसा देने को तैयार है, इस वजह से प्राइस डिस्क्रिमिनेशन नहीं मिलेगा। फर्स्ट डिग्री वाला है ना, प्रथम श्रेणी का प्राइस डिस्क्रिमिनेशन नहीं मिलेगा। तो क्लोजेस्ट एग्जाम्पल जो मेरे दिमाग में आता है कि छोटे गांव में कोई डॉक्टर प्रैक्टिस कर रहा हो, है ना, कोई चिकित्सक हो, उसको पता है गांव के लोग में किसकी कितनी पैसे देने की क्षमता है और उसके अनुसार वो प्राइसेस ले रहा हो, तो आपको First Degree Price Discrimination जैसा कुछ मिलेगा। बड़ा बट बड़ा ही रेयर है। यहाँ पे अंतरपन्नता भी नहीं हो पाएगी क्योंकि आप डॉक्टर की सर्विस खरीद के बेच नहीं सकते हैं, हर आदमी की, की बीमारी अलग है, तो आर्बिट्राज काम नहीं करेगा। और चूंकि गांव में वो डॉक्टर बहुत दिनों से काम कर रहा है तो उसको जानकारी होगी कि लोग कितने कितना पैसा दे सकते हैं, कितने पैसे देने की क्षमता है, तो दोनों यहाँ पे कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगा और आपको First Degree Price Discrimination या प्रथम श्रेणी का मूल्य विभेदन आपको मिल सकता है। अब अगले वीडियो में बात करेंगे second degree price discrimination and third degree price discrimination की। Thank you.